नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल पर जहां हम आपको सुनाएंगे अद्भुत और अनसुनी कहानियां भारतिय पौरानिक कथाओं से आज हम बात करेंगे एक महान रिशी, रिशी अत्री के जनम की कहानी के बारे में रिशी अत्री, जिन्हें सबतर्शियों में से एक माना जाता है, उनके जनम की कहानी अद्भुत है यह कहानी हमें यह सिखाती है कि समर्पन और तपस्या का फल हमेशा मीठा होता है रिशियत्री के माता पिता, रिशियत्री और माता अनिसूया, अत्यन्तधार्मेक और तपस्वी थे। वे भगवान शिव के अनन्य भक्त थे और हमेशा उनकी कृपा के लिए प्रार्थना करते रहते थे। पुत्र विशेश गुनों से परिपून होगा और वह भविश्य में महान रिशि बनेगा। कुछ समय बाद, माता अनिसूया ने एक सुन्दर पुत्र को जनम दिया, जिसे अत्री नाम दिया गया। अत्री का जनम केवल एक सामान या जनम नहीं था, बलकि यह एक जैसे जैसे अत्री बड़े होने लगे, उनकी बुध्धि मत्ता और ज्ञान ने सभी को प्रभावित किया। वे बचपन से ही ध्यान और साधना में लीन रहते थे। रिशि अत्री ने अपने जीवन में कई कठन तपस्याएं की, और उनके तपसे प्रभावित होकर देवत प्रभावित होने उन्हें कई दिव्य शक्तियां दी। उनकी तपस्या का फल्या हुआ कि उन्होंने ना केवल अपने लिए, बल्की समस्त मानवता के लिए ज्यान और मार्गदर्शन प्रदान किया। रिशिय अत्री ने वेदों और उपनिश्दों का अध्ययन किया और कई महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना की। उनका योगदान भारतिय संस्कृती में अमूल्य है। तो दोस्तों, यह थी रिशिय अत्री के जनम की कहानी। यह कहानी हमें यह सिखाती हैं कि जब हम सच्चे मन से प्राथना करते हैं और तप करते हैं, तो भगवान हमारी इच्छाओं को पूरा करते हैं। अगर आप कोया कहानी पसंद आई हो, तो कृप्या हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। हमें कॉमेंट में बताएं कि आपको कौन सी कहानी सुननी है। धन्यवाद।